दो मीटर कपड़ा लिया हुआ है मैंने अस्तर का। यहाँ से फोल्ड वाला भाग है, यहाँ से खुला हुआ है। सबसे पहले लंबाई लेंगे। थर्टी एट इंच लंबाई है, अड़तीस इंच। एक इंच बढ़ाकर हम निशान लगाएंगे। यहाँ से आठ इंच पे मार्किंग कर लेनी है। अब हिप साइज़ हमें लेना होता है सीट घेर। सीट घेर है चालीस इंच, यानी इसका चौथा भाग हुआ दस। इसमें दो इंच हम मिला देंगे, यानी यहाँ यहाँ से हम बारह लेंगे, ट्वेल्व इंच। निशान लगा लिया। अब यहाँ से सीट घेर का तीसरा हिस्सा हमें लेना होता है, जो भी हिप साइज़ है उसका तीसरा हिस्सा। तो फोर्टी का यानी चालीस का तीसरा हिस्सा हुआ साढ़े तेरह, थर्टीन एंड हाफ। एक इंच इसमें भी हम बढ़ा कर ले लेंगे, यानी यहाँ पे साढ़े चौदह हुआ, लेकिन यहाँ पे मैं पंद्रह इंच पे मार्किंग कर रही हूँ, फिफ्टीन इंच पर। और यहाँ से तीन इंच हमें आगे जाना है, तीन इंच। और जो ये कोना आया है यहाँ से एक इंच अंदर की ओर हमें निशान लगा लेना है और इस तरह गोलाई दे देनी है। अब ये वाला निशान तीन इंच आगे वाला और ये नीचे आठ इंच पे जो हमने निशान लगाया था, मार्किंग कर लेनी है और कट कर लेना है। ये दोनों पल्ले कट हो गए हैं। ये छः मीटर की साड़ी है और जिस ओर से फॉल लगी हुई है उस ओर हमें पैर के पास वाला हिस्सा जाने देना है, छोटा वाला, बड़ा वाला हिस्सा हमें ऊपर आने देना है। इस तरह से रख के मार्किंग करके कटिंग कर लेनी है। यहाँ से नीचे से और यहाँ से हमने बराबर कट किया है, लेकिन ये क्रच वाला भाग यानी आसन वाला भाग यहाँ से बराबर लिया है। इस तरह हम बढ़ाते गए, यानी कि ये जो सीधी लकीर थी यहाँ से हम तीन इंच आगे आए थे, तो यहाँ से भी हमने तीन इंच आगे ले लिया और ये बढ़ा लिया। इसी इसी तरह उस ओर से भी और ऊपर से भी हमने थोड़ा बड़ा कट किया है। इसी तरह दूसरा पैर भी कट कर लेना है। सलवार कट करने के बाद लंबाई का दो गुना पल्लू लेना है और उसमें पंद्रह इंच प्लस करना है। लंबाई है थर्टी एट, थर्टी एट एक बार, थर्टी एट दूसरी बार और प्लस फिफ्टीन इंच, यानी अड़तीस, अड़तीस और पंद्रह। इस तरह हमें पल्लू की लंबाई लेनी है।
अड़तीस, अड़तीस और पंद्रह इंच, यानी लंबाई का दो गुना प्लस फिफ्टीन इंच यानी पंद्रह इंच। इस तरह पल्लू हमने कट कर लिया। पल्लू हमारे सीधे हाथ की ओर होना चाहिए, ये पल्लू हमारे सीधे हाथ की ओर होना चाहिए, इतना हमें ध्यान रखना है। और हमारी ओर वाली बॉर्डर हमें कट नहीं करनी। ऊपर वाली जो बॉर्डर है यहाँ से पंद्रह इंच, फिफ्टीन इंच हमने मार्किंग की और इस तरह क्रॉस में मार्किंग कर ली है और इसे कट करके इस, इस वाले भाग को अलग कर देना है। ये पल्लू कट कर लिया है। सलवार और पल्लू कट करने के बाद ये दो मीटर कपड़ा बचा हुआ है। अब दोनों ओर की बॉर्डर हमें अलग कर लेनी है। दोनों ओर की बॉर्डर कट करने के बाद यहाँ से पंद्रह इंच और यहाँ से पंद्रह इंच हमने नाप के ये मार्किंग कर ली। इसे कट कर लेना है, इसका काष्टा हम बनाएंगे। ये पंद्रह इंच चौड़ा पट्टा कट करने के बाद एक और पट्टा इसी नाप का कट कर लेना है। दूसरा पट्टा भी हमने कट कर लिया है पंद्रह इंच चौड़ा और लंबाई में ये थर्टी एट इंच का है। अब एक पट्टा हमें इसी तरह रहने देना है और दूसरा पट्टा पाँच इंच चौड़ा हमें कट कर लेना है। अब ये जो पाँच इंच चौड़ा पट्टा है ये ऊपर वाले बड़े पट्टे में जोड़ देना है, ताकि ये जो हम लंबाई ले रहे हैं थर्टी एट इंच हमारी लंबाई है, अड़तीस इंच, और जितनी भी लंबाई होती है काष्टे के लिए लंबाई प्लस चार इंच इस तरह नाप लेना होता है। यानी सिलाई में जाने के बाद यहाँ हम जॉइंट कर देंगे इस पट्टे को। सिलाई में जाने के बाद ये थर्टी एट इंच, इसके बाद एक दो तीन चार और ये पाँच इंच बड़ा हो रहा है। केवल एक ओर से हमें बॉर्डर जॉइंट कर देनी है। यहाँ जॉइंट करने के बाद और बॉर्डर लगा लेने के बाद क्रच वाला भाग यानी कि आसन वाला भाग उल्टा हाथ हमारा जहाँ है वहाँ से कट करना है। बॉर्डर हमारी ओर नहीं होनी चाहिए, बॉर्डर उस ओर होनी चाहिए और हमारे उल्टे हाथ की ओर से हमें क्रच कट करना है। कपड़ा सीधा होना चाहिए। कपड़े की बूटी, कपड़े में यदि बूटियां हैं तो इस बात का ध्यान रखें कि कपड़ा सीधा होना चाहिए, बॉर्डर सीधी होनी चाहिए और क्रच मार्किंग करके कट कर लेना है। उल्टे हाथ की ओर से क्रच कर, कट करने के बाद सीधे हाथ की ओर से, हमारे सीधे हाथ की ओर से चार इंच इस तरह क्रॉस में टेप रखनी है, गोलाई दे देनी है और इस हिस्से को भी हमें कट कर लेना है। एक काष्टा रेडी हो गया है। अब जो एक और पल्ला हमने काटा था पंद्रह इंच का, जो छोटा रह गया था, इसमें से हमने टुकड़ा काट के उसमें जॉइंट कर दिया था। इसके हमें दो टुकड़े कर लेने हैं बराबर बराबर। अब ये दो टुकड़े करने के बाद जो हमने सलवार का कपड़ा कट किया हुआ था, इसके ऊपर इसे हमें जॉइंट करना है, एक यहाँ और एक दूसरे पैर में। अब ये इक्यावन इंच यानी 51 इंच कपड़ा बचा हुआ है। अब ये कपड़ा सीधा होना चाहिए और इन दोनों के बीच वाला भाग यानी ये दोनों सेंट, इसका सेंटर इन दोनों भागों का इस तरह में पकड़ के इसे फोल्ड कर देना है और इसे कट कर लेना है। अब ये हिस्सा कट कर लेने के बाद इसे इस तरह से घुमाकर यहाँ जॉइंट कर देना है और जो बची हुई बॉर्डर थी इस क्रॉस वाले हिस्से में लगा लेनी है। जॉइंट करने के बाद नीचे बॉर्डर भी लगा ली है। अब जो सीधा वाला हिस्सा है लंबा, वहाँ पर हमें आठ आठ इंच के अंतर पर निशान बना लेने हैं। यहाँ से पहला निशान हमने एक इंच के अंतर पे लगाया है। इसके बाद आठ आठ इंच के अंतर पर हमने निशान लगाए हैं। अब पहला निशान हमें पकड़ना है आठ इंच वाला। इस तरह से पकड़कर इस पहले निशान पर हमें ये प्लेट्स रख देनी है और दूसरा निशान पकड़ना है, वापस प्लेट्स लेनी है और इस पहली प्लेट्स पे रख देनी है। बस पहली प्लेट और दूसरी प्लेट के बीच में पाव इंच का अंतर होना चाहिए। अब यहाँ से हमें इसी तरह की एक बॉर्डर लगा लेनी है। इसके बाद ये जो अंदर वाली प्लीट्स है, ये एक प्लीट हमें खोल लेनी है, ये वाली पिन को हटाकर केवल एक प्लीट को हम इस तरह से खोल लेंगे। बाकी प्लीट्स में सिलाई लगा के फिक्स कर लेना है। यहाँ बॉर्डर लगा ली है, यहाँ सिलाई लगा ली है और इसके बाद इस प्लीट्स का टाका इस प्लीट में, यानी नीचे तक नहीं लिया हमने टाका, एक का एक में इस तरह हमने टाके लगा लिए हैं सारी प्लीट में और थोड़ी प्रेस कर ली है। अब ये वाली प्लेट जो हमने एक खोली हुई थी वहाँ पर हमें अस्तर का कपड़ा रखना है और आसन वाला भाग यानी क्रच वाला भाग जो है इस तरह रख कर मार्किंग कर लेनी है यहाँ और ये, और फिर इसे कट कर लेना है। ये हमने कट कर लिया है। अब जो सलवार है इसका निचला हिस्सा पैर के पास वाला, इसे हमें थोड़ा सा फोल्ड कर लेना है और सिलाई लगा लेनी है। इसके बाद बॉर्डर वाला हिस्सा इसके ऊपर रख कर यहाँ सिलाई लगा लेनी है, उस ओर सिलाई लगा लेनी है, इस ओर भी सिलाई लगा लेनी है। और जो ये बड़ा वाला भाग हमने कट किया है, थोड़ा बड़ा लिया है यहाँ से हमने, और ऊपर से भी ये इतना बड़ा है। एक और पट्टा जो हमने कट किया था, यानी दो सलवार के लिए जो दो पट्टे कट किए थे हमने, ये ऊपर जॉइंट कर देने हैं। और इसके बाद इसे इस तरह से रखकर चुन्नटे ले लेकर आसन वाले भाग तक जोड़ना है, यानी क्रच वाले भाग तक जोड़ना है, बारीक बारीक चिमटियाँ लेकर उस ओर भी।
दोनों ओर से चिमटियाँ ले, लेने के बाद यहाँ से भी हमने कपड़ा ज़्यादा लिया हुआ था तो यहाँ भी हमने तीन चिमटियाँ लगा ली हैं और यहाँ भी बीच में चिमटियाँ नहीं लेनी। इसके बाद एक ही पल्ले पर हमें यहाँ प्लेट्स जोड़नी है और यहाँ काष्टा जोड़ना है। उल्टे हाथ की ओर हमारा जो उल्टा हाथ है, कमर का भाग हमारी ओर होना चाहिए, पैर का भाग नीचे होना चाहिए और हमारे उल्टे हाथ की तरफ हमें काष्टा जोड़ना है। काष्टे की बॉर्डर और ये जो छोटी छोटी बूटियाँ बनी हुई हैं ये उल्टी होनी चाहिए, ये बॉर्डर सीधी नहीं होगी। इस तरह से क्रच का भाग जोड़ लेना है और बॉर्डर को नीचे की ओर यहाँ से इस तरह मोड़ देना है। इसी बॉर्डर पर हमें इस तरह मोड़ देना है, सिलाई लगा लेनी है। अब क्रच तक का भाग तो हमें सीधा ही जोड़ना है, लेकिन ये वाला भाग बहुत बड़ा है इसलिए यहाँ पर हमें चिमटियाँ लगानी है। इस तरह से चिमटियाँ लगानी है। यहाँ से यहाँ तक कम चिमटियाँ आए तो भी चलेगा, लेकिन यहाँ से यहाँ तक हमें बाकी सारी चिमटियाँ ले लेनी है। और हमारे सीधे हाथ की ओर ये प्लीट्स जोड़ लेनी है। यहाँ से बिल्कुल सीधा नीचे तक हमें जोड़ लेना है। इस ओर काष्टा जोड़ लिया है और इस ओर हमने प्लीट्स जोड़ ली है। प्लीट्स सीधी है और काष्टा उल्टा है। अब जो दूसरी सलवार हमने तैयार की हुई थी उसका कमर वाला भाग हमारी ओर आने देना है और हमारा सीधा हाथ, सीधे हाथ वाले क्रच में यानी आसन वाले भाग में हमें पल्लू जोड़ लेना है। पल्लू सीधा रखना है, बड़ा वाला भाग नीचे की ओर और छोटा वाला भाग ऊपर की ओर है। यहाँ से एक इंच हमें छोड़ देना है। यहाँ से पल्लू लगाना शुरू करना है। बॉर्डर में हमें चिमटियाँ नहीं लेनी। इसके बाद चिमटियाँ लगाते हुए क्रच का भाग और यहाँ से चार इंच नीचे इस तरह इसे जोड़ देना है यूँ, और फिर चिमटियाँ लगाते हुए बारीक बारीक चिमटियाँ लगाते हुए इसे इसमें फिक्स कर लेना है। पल्लू जोड़ने के बाद जो हमने दूसरा पैर तैयार किया हुआ था उसे उल्टा रखना है। काष्टा और प्लीट्स अंदर कर देनी है, पल्लू भी अंदर कर देना है और दोनों आसन वाले भाग यानी क्रच वाले भाग सिलाई लगाकर जोड़ लेने हैं। आसन वाले भाग में यानी क्रच वाले भाग में सिलाई लगाने के बाद इसे इस तरह से खोलकर यहाँ भी सिलाई लगा लेनी है। अब इसे सीधा कर लेना है। इसे पलटाने के बाद ये पीछे वाला हिस्सा है जहाँ पल्लू है और ये काष्टा है। अब काष्टे में हमें प्लीट्स ले लेनी है।
और इस तरह प्लीट्स का बिल्कुल बीच वाला भाग, यानी यहाँ मैं चौड़ी प्लीट्स ले रही हूँ तो बिल्कुल बीच वाला भाग प्लीट का और ये सिलाई वाला भाग दोनों को इस तरह मिलाते हुए सिलाई लगा के इसे फिक्स कर देना है। और ये सामने वाला भाग, इसमें अभी प्लीट्स इस तरह से है, ये वाला भाग प्लेन है, ये वाला भाग प्लेन है और इतने भाग में प्लीट है। तो जितने भी भाग में प्लीट है बस इतना भाग हमें प्लीट का लेना है, ये वाला भाग इसे हमें यहाँ सिलाई पर रख देना है। तो इस एक्स्ट्रा वाले कपड़े को हम अंदर की ओर फोल्ड कर देंगे और इस तरह से इसे रख देंगे, यानी पूरी प्लीट में से ये वाला भाग सिलाई की ओर होगा और इसे सिलाई लगा के फिक्स कर देना है। पीछे काष्टा जोड़ने के बाद और प्लीट्स फिक्स कर लेने के बाद कमर घेर के बराबर मैंने बॉर्डर ली हुई है। बॉर्डर को सीधा रखना है, किनारे वाला हिस्सा अंदर की ओर जाने देना है और कटा हुआ हिस्सा हमारी ओर आने देना है। इस तरह इस प्लीट्स और ये कमर वाला घेर, इसके बीच में हमें इसे रखना है अंदर। सिलाई लगाते हुए पूरा पट्टा जोड़ लेना है। इसके बाद इसे पलटाकर आगे की ओर इस तरह मोड़कर यहाँ भी सिलाई लगा लेनी है, ताकि इस पर से जब पल्ला जाए तो ये भाग छिप जाए। इसमें से हम नाड़ी पिरोएंगे।